हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो बनी व्लोग आज हम अन्बॉक्सिंग करेंगे बार्बिक्यू नेशन्स की कम्प्लीट यह पैकेज है जो हमने मंगाया था इसमें सारी चीजे हैं जो बार्बिक्यू नेशन में अगर आप जाएंगे तो सर्व होगी तो यह डिलिवरी के लिए य इसमें कुछ स्टार्टर्थ और यह बॉक्स है तो सबसे पहले हम खोलते हैं इस बॉक्स को देखते इसमें क्याके चीजें हैं काफी अच्छी प्राकेजिंग है इसकी अब देख रहे हैं इसमें बहुत सारे बॉक्स हैं यह केक है ये मिन् चटनी है ये भी कोल के देखेंगे ब्रेट्ट्ट्स है ये गुलाब जामुट है ये सॉस है इसको भी देखेंगे कोई करी लग रही है इसको भी बात में खुलेंगे यह कुछ स्टार्टर रगवे हैं, यह भी एक box है, यह कुछ कटलरी है, तो इसको रखते हैं side में, अब इस बॉक्स में हमारे पास इस box में लगबग एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, आइटम रखे थे, प्लस, आठ में एक cutlery थी, तो इसको रखते हैं ह इसको खोलते हैं है यह देख रहे हैं इसमें कौर्न और चिली और नमक का मसाला है तो यह एका लग से बॉक्स आया था हिसाइड में रख देते हैं अब यह बॉक्स खोलते हैं इसमें देख है अगे मिलिया है यह एक्ष़ली वेच प्लेट है मतलब जो हमने लिया हुआ है तो यह पूरा वेच एक कॉमिनेशन है तो इसमें यह मुझे लग रहा है राईस है यह विर्यानी है और ये बॉक्स खोलते हैं देखें ये क्या है ये पनीर की सब्जी है ये एक पनीर की सब्जी है ये है दाल मकनी ये ब्राउनी है ये है गुलाब जामूर अच्छा इसमें ये है स्टार्टर्स इस आप देख रहे हैं इसमें ये है पनीर टिक्का और ये है वेच कटलेट ये इस बॉक्स में है सैलेट साइड में रख देते हैं एक ये बॉक्स है इसमें है चॉकलेट फज जो की डिजर्ट है एक और और क्याके चीज़े होगी हमारे पास ये बच्छा है इसमें है ये हमारे पास लच्छा पराठा है एक दो ये हैं दो लच्छा पराठा तो आप देख रहे हैं इसमें हमें मिले हैं एक दो तीन स्टार्टर्स एक दो तो ये में infl qui हो गया हमारा और साथ में है हमारे पास एक दो तीन ये डिजर्ट है तो तीन डिजर्ट हो गया हमारे पास चार आइटम मेंन कोर्स के हो गया है और तीन चीज़े हो गई हमारी स्टार्टर्स की तो यह सारी चीज़े जो हमारे पास आई है यह वेज मंगाया था हमने बाबी की नेशन से और इसकी पूरी कॉस्स जो है वो है 831 रुपीज अगर आप इसको ऑर्डर कर रहे हैं ऑनलाइन स्विगी से तो यह सारी चीज़े है आप लोग भी अगर चाहें तो यह सब घर से मंगा सकते हैं वेज़ प्लेट में भी बहुत सारे ऑप्शेन इसी तरह के रहते हैं बट यह है कि चीज़े इतनी आएंगी अगर घर पे आप अंगा रहे हैं तो इनको खाईए और एंजॉय करिए आप लोग भी साथ में अगर